तो दोस्तों क्या हाल है, उम्मीद है कि अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों आज हम लोग comparison Karne Wale हैं दो दो फाइव जी फोन के बीच, और दोनों ही फोन का प्राइस जो है बीस हज़ार रुपये के आसपास होने वाला है, जिसमें से एक हो गया आपका Redmi Note 10 Pro 5G। मतलब भाई ये फ़ोन जो है चाइना में लॉन्च हुआ Redmi Note 9 Pro 5G के नाम से, लेकिन ये फ़ोन दोस्तों हमारे इंडिया में लॉन्च होगा Redmi Note 10 Pro 5G के नाम से। ये फ़ोन दोस्तों कुछ दिन बाद हमारे इंडिया में देखने को मिल जाएगा। और दूसरा जो फ़ोन है दोस्तों वो हो गया मोटोरोला के नया फ़ोन जो कि हाल ही फिलहाल में हमारे इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ है, जो कि हो गया Moto g 5G। तो ऐसे में दोनों फ़ोन मतलब Redmi Note 10 Pro 5G और आपका Moto g 5G, दोनों फ़ोन को लेकर के दोस्तों अलग अलग हम वीडियो बना चुके हैं। दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वीडियो देने के बाद देख लीजिएगा। इसमें क्या होगा दोस्तों, आप जो है दोनों फ़ोन के बारे में और भी ज़्यादा अच्छे से जान पाएंगे। तो, तो ऐसे में जो आपका रेडमी का फ़ोन है Redmi Note 10 Pro 5G, इसको आप Redmi Note 10 Pro 5G कह ले, Note 9 Pro 5G कह ले, एक ही होगा, क्योंकि भाई इस फ़ोन तो सेम है लेकिन चाइना में नाम अलग है, हमारे इंडिया में नाम अलग है। मतलब भाई इस फोन को हम लोग Redmi Note 9 Pro 5G भी कह सकते हैं, Redmi Note 10 Pro 5G भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो भी दोस्तों वीडियो को देखते रहिएगा, मतलब आपका बजट अगर बीस हज़ार रुपये के आसपास में है और आप अगर एक फाइव जी फोन परचेस करने का मन बना रहे हैं तो दोस्तों ये जो वीडियो है ना आपके लिए बहुत ही काम का होने वाला है, क्योंकि भाई इस वीडियो में हम लोग दो फोन के बीच में comparison Karne Wale हैं। दोनों फोन जो फाइव जी फोन होने वाला है, दोनों फोन का प्राइस जो है बीस हज़ार रुपये के आसपास में होने वाला है। तो वीडियो को देखते रहिए दोस्तों, आपको बढ़िया से पता चल जाएगा कि भाई दोनों फोन में से कौन सा फोन अच्छा है और दोनों फोन में से कौन सा फोन आपको परचेस करना चाहिए। तो Namaskar doston, मेरा नाम राज, आप देख रहे हैं मेरे और आपका अपने चैनल technical bargaining, और इस वीडियो में हम लोग comparison Karne Wale दो दो फोन के बीच, जिसमें से एक हो गया आपका Redmi Note 10 Pro 5G, दूसरा हो गया Moto g 5G। तो ऐसे में हमेशा की तरह सबसे पहले बातें कर लेते हैं दोनों फोन के बिल्ड क्वालिटी के बारे में, दोनों फोन के डिजाइन के बारे में। दोस्तों देखिए, ऐसे में जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है ना, इसमें आपको ग्लास बिल्ड मिलता है, ओके। और इस फोन का आगे पीछे दोनों तरफ आपको गोरिल्ला ग्लास का भी प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत एक अच्छी बात है। लेकिन वही अगर बात करें Moto g 5G की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है प्लास्टिक बिल्ड। तो भाई यहाँ पे प्राइस पॉइंट के हिसाब से Moto g 5G में प्लास्टिक बिल्ड बिल्कुल जस्टिफाई नहीं करता। यहाँ पे दोस्तों ग्लास जरूर होना चाहिए था। मतलब भाई हमेशा आपको मैं कहते आ रहा हूँ कि भाई अगर कोई भी फोन का प्राइस पंद्रह हज़ार से ऊपर है तो उस फोन में भाई ग्लास बिल्ड होना जरूरी है, आप जो उसमें ग्लास बिल्ड डिजर्व करते हो। लेकिन भाई जहाँ तक बात रहा Moto g 5G को, तो आपको प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिलता है। तो प्लास्टिक बिल्ड वाले फोन के साथ क्या होता है कि दोस्तों, मतलब आप लोग जानते होंगे कि भाई बहुत ही जल्दी प्लास्टिक बिल्ड वाले फोन में जो स्क्रैच आ जाता है और साथ में फोन का जो कलर है ना वो मतलब दिन दिन उदास होने लगता है। ये सारे प्रॉब्लम दोस्तों प्लास्टिक बिल्ड वाले फोन के साथ होता है। तो यहाँ पे अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की दोस्तों, ऑफकोर्स जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है, इसका बिल्ड क्वालिटी सबसे बेहतर होने वाला है, सबसे मतलब ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो अगर बात करें लुकिंग की दोस्तों, लुक की, तो दोनों ही फोन काफ़ी अच्छे दिख रहा है। आप किसी को खराब किसी को अच्छा नहीं कह सकते। लुकिंग के मामले में दोस्तों दोनों ही फोन काफ़ी बेहतर दिख रहा है, काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। लेकिन अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की, तो वो आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा Redmi Note 10 Pro 5G में। दोस्तों अभी बातें कर लेते हैं दोनों फोन के डिस्प्ले के बारे में। तो ऐसे में दोनों ही फोन में आपको जो है फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाले एक I P S display देखने को मिलेगा और दोनों ही फोन का डिस्प्ले में आपको पाँच सौ देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर बात करें ओवरऑल दोनों फोन का डिस्प्ले की, जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है ना, इस फोन का डिस्प्ले थोड़ा सा बेहतर होने वाला है, क्योंकि दोस्तों Redmi Note 10 Pro 5G में आपको 6.67 इंच का एक डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसमें आपको देखने को मिलता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। लेकिन वही अगर बातें करें आपका Moto g 5G की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलता है सिक्स पॉइंट सेवन इंच का एक डिस्प्ले, जिसमें आपको देखने को मिलता है सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। मतलब दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें डिस्प्ले रिफ्रेश रेट की, तो वो आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है Redmi Note 10 Pro 5G में। तो इसलिए दोस्तों अगर बात अगर ओवरऑल दोनों फोन का डिस्प्ले की, तो आप देख सकते हैं कि भाई जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है इस फोन का डिस्प्ले थोड़ा सा बेहतर यहाँ पे होने वाला है। तो अभी बातें कर लेते हैं दोनों फोन के परफॉर्मेंस के बारे में कि भाई दोनों फोन में क्या क्या प्रोसेसर यूज किया गया है, दोनों फोन का परफॉर्मेंस कैसे होने वाला है, उसके बारे में दोस्तों अभी हम लोग बातें कर लेते हैं। देखिए दोस्तों दोनों ही फोन में सेम प्रोसेसर यूज हुआ है, मतलब दोनों ही फोन में आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon seven fifty G processor, जो कि एक फाइव जी प्रोसेसर होने वाला है। बात बाकी दोनों ही फोन में आपको जो है L P D D R four X RAM का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों अगर बात करें स्टोरेज टाइप की, तो वो जो है आपको Redmi Note 10 Pro 5G में बेहतर मिलेगा। मतलब Redmi Note 10 Pro 5G में आपको देखने को मिलेगा U F S two point two type के स्टोरेज। लेकिन वही अगर बात करें Moto g 5G की दोस्तों आपको देखने को मिलता है U F S two point one type के स्टोरेज। मतलब भाई यहाँ पे जो ऐप्स लोडिंग टाइम वगैरह है ना, वो आपको स्लाइटली बेहतर देखने को मिल जाएगा Redmi Note 10 Pro 5G में। लेकिन दोस्तों आपको उतना ज़्यादा नोटिस नहीं होगा। तो परफॉर्मेंस दोस्तों दोनों फोन का बिल्कुल सेम होने वाला है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही फोन का परफॉर्मेंस अच्छे खासे होने वाला है और सिमिलर सा होने वाला है। ओके दोस्तों ये बातें कर लेते हैं दोनों फोन के कैमरा के बारे में। तो ऐसे में सबसे पहले बातें कर लेते हैं Redmi Note 10 Pro 5G के कैमरा के बारे में। दोस्तों इस फोन में आपको चार कैमरा का सेटअप मिलता है, जिसका मेन कैमरा हो गया एक सौ आठ मेगापिक्सल का, दूसरा हो गया पांच मेगापिक्सल का, बाद में दोनों कैमरा जो है दो दो मेगापिक्सल का होने वाला है। तो ऐसे में जो एक सौ आठ मेगापिक्सल वाले कैमरा है जो फोन का मेन कैमरा होने वाला है, जिसमें आपको देखने को मिलता है सैमसंग का एच एम टू सेंसर, और जो आठ मेगापिक्सल वाले कैमरा है जो है अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस होने वाला है, और बाद बाकी दो दो मेगापिक्सल के जो दो कैमरा है उसमें से एक होने वाला है डेप्थ सेंसर, दूसरा हो गया माइक्रो लेंस। तो अभी बातें कर लेते हैं Moto g 5G के कैमरा के बारे में। दोस्तों इस फोन के पीछे में आपको तीन कैमरा का सेटअप मिलता है, जिसका मेन कैमरा हो गया अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा हो गया आठ मेगापिक्सल का, तीसरा हो गया दो मेगापिक्सल का। तो ऐसे में जो अड़तालीस मेगापिक्सल वाले कैमरा है जो फोन का मेन कैमरा होने वाला है, जिसमें आपको देखने को मिलता है एफ वन पॉइंट सेवन का एपर्चर, और जो आठ मेगापिक्सल वाले कैमरा है दोस्तों ये जो है अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस होने वाला है, जिसमें आपको देखने को मिलता है एफ टू पॉइंट टू का एपर्चर, और जो दो मेगापिक्सल वाले कैमरा है दोस्तों ये जो एक माइक्रो लेंस होने वाला है, जिसमें आपको देखने को मिलता है एफ टू पॉइंट फोर का एपर्चर। तो ऐसे में दोस्तों ऑब्वियसली हम लोग जानते हैं कि भाई जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है ना, इस फोन का कैमरा सबसे ज्यादा बेहतर होने वाला है। तो ऐसे में मतलब ज़्यादा मेगापिक्सल का है इसलिए नहीं, मतलब जैसे कि हम लोग जानते हैं कि भाई Redmi Note 10 Pro 5G में हम लोग को एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा मेन कैमरा। वही दोस्तों जो आपका <clears throat> Moto g 5G है इसमें आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है। तो यहाँ पे जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है इसमें ज़्यादा मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है, इसलिए इस फोन का कैमरा अच्छे होने वाला है, ऐसे बात नहीं है। मतलब भाई Redmi Note 10 Pro 5G का जो कैमरा है ना ज़्यादा मेगापिक्सल का है, और साथ में यहाँ पे दोस्तों जो सेंसर यूज हुआ है ना जो है सैमसंग का अपग्रेड सेंसर यूज हुआ है। मतलब भाई इस फोन में आपको देखने को मिल जाएगा Samsung H M two camera sensor. मतलब भाई जो आपका सैमसंग का फ्लैगशिप फोन है ना Samsung Galaxy Note twenty Ultra, जो कि एक लाख के फोन है, तो इसमें आपको देखने को मिलता है सैमसंग के H M one camera sensor. लेकिन दोस्तों ये अगर बात करें Redmi Note 10 Pro 5G की, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा सैमसंग के H M two camera sensor. मतलब भाई यहाँ पे जो कैमरा सेंसर है ना वो आपको बेहतर देखने को मिल जाएगा Redmi Note 10 Pro 5G में। तो यहाँ पे दोस्तों सारी चीज़ मिलेगा। अगर बातें करें दोनों फोन के कैमरा की, बैक कैमरा की, तो ऑब्वियसली जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है ना, इस फोन का जो बैक कैमरा है ना सबसे बेहतर यहाँ पे होने वाला है। बात बाकी मोटो जी का, मतलब Moto g 5G का जो कैमरा है भी अच्छा है, लेकिन दोस्तों Note 10 Pro का जो Note 10 Pro 5G का जो कैमरा है ना सबसे ज़्यादा बेहतर होने वाला है यहाँ पे। तो चलिए बातें कर लेते हैं दोनों फोन के सेल्फी कैमरा के बारे में। तो ऐसे में दोस्तों दोनों ही फोन में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा, मतलब सेल्फी कैमरा दोनों फोन का सिमिलर सा होने वाला है, कोई दिक्कत नहीं, सेल्फी कैमरा दोस्तों सिमिलर सा होने वाला है। लेकिन बैक कैमरा दोस्तों ऑब्वियसली जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है इसका बेहतर होने वाला है। तो चलिए बातें कर लेते हैं दोनों फोन के बैटरी के बारे में। दोस्तों ऐसे में Note 10 Pro 5G में आपको देखने को मिलता है अड़तालीस सौ बीस एम एच की बैटरी, साथ में आपको देखने को मिलेगा यूएसबी टाइप सी और 33 वाट का चार्जर दोस्तों इस फोन के बॉक्स के अंदर में प्रोवाइड करा जाएगा। तो अभी बातें कर लेते हैं Moto g 5G के बारे में। दोस्तों Moto g 5G में आपको देखने को मिलता है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, साथ में आपको देखने को मिलता है यूएसबी टाइप सी और इस फोन के बॉक्स के अंदर में आपको जो है 20 वाट का एक चार्जर प्रोवाइड करा जाएगा। दोस्तों जैसे कि हम लोग देख सकते हैं कि भाई दोनों फोन का जो बैटरी है ना लगभग सिमिलर सा होने वाला है, मतलब अड़तालीस एम एच की और पाँच हज़ार एम एच की ज़्यादा फर्क नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर बातें करें ओवरऑल बैटरी बैकअप की तो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा Moto g 5G में, क्योंकि भाई देखो Moto g 5G का जो बैटरी है ना थोड़ा सा बड़े भी है और साथ में Moto g 5G का जो डिस्प्ले है ना वो सिक्सटी हर्ट्ज का है, ज़्यादा हर्ट्ज का नहीं है, सिक्सटी हर्ट्ज का है। मतलब इस फोन का जो डिस्प्ले जो बैटरी भी कम पिएगा। लेकिन यहाँ पे अगर बातें करें Redmi Note 10 Pro 5G के दोस्तों यहाँ पे जो डिस्प्ले है ना वो ज़्यादा रिफ्रेश रेट का है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा इस फोन का डिस्प्ले में। तो इस फोन का डिस्प्ले दोस्तों ज़्यादा बैटरी पिएगा, ओके। और साथ में यहाँ पे दोस्तों बैटरी हल्का सा छोटा सा छोटा भी होने वाला है, मतलब अड़तालीस एम एच का होने वाला है। तो दोस्तों बैटरी बैकअप सारी चीज मिलेगा। अगर बातें करें तो यहाँ पे जो आपका Moto g 5G है ना इस फोन का बैटरी बैकअप सबसे ज़्यादा अच्छा होने वाला है, ज़्यादा देर टिकने वाला है Moto g 5G का बैटरी। लेकिन अगर बातें करें चार्जर की तो आपको ज़्यादा फास्ट मिलेगा Redmi Note 10 Pro 5G में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको तैंतीस वाट का चार्जर मिलता है। वही अगर बातें करें आपका Moto g 5G की तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बीस वाट का चार्जर, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा फास्ट चार्जर आपको जो है Redmi Note 10 Pro 5G में मिल जाएगा, जो कि बहुत एक अच्छी बात है, ओके। बात बाकी बैटरी बैकअप आपको स्लाइटली बेहतर मिलेगा Moto g 5G में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो आपका Moto g 5G है ना इसमें आपको देखने को मिलेगा स्टॉक एंड्रॉइड, मतलब यहाँ पे आपको किसी भी तरह का फालतू का एड्स, किसी भी तरह का फालतू का ऐप्स आपको देखने को नहीं मिलेगा, मतलब एक क्लीन कट यूआई होने वाला है, एक स्टॉक एंड्रॉइड का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा Moto g 5G में, जो कि भाई Moto g 5G का बहुत ही बड़ा एक प्लस पॉइंट है। लेकिन वही अगर बातें करें Redmi Note 10 Pro 5G के दोस्तों यहाँ पे आपको जो मी यूआई का सपोर्ट मिलता है, और हम लोग सबको ही जानते हैं कि भाई जो मी यूआई है ना इसमें काफ़ी सारे एड्स वगैरह देखने को मिलता है, काफ़ी सारे गंदे गंदे एड्स वगैरह देखने को मिलता है, और ऐसे थोड़ा बहुत जो है प्री प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी देखने को मिल जाएगा इस फोन में। मतलब ऐसे बैन एप्लीकेशन वगैरह तो नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत जो है एक अच्छा एप्लीकेशन मतलब ऐसे इंस्टॉल आपको देखने को मिल जाएगा Redmi Note 10 Pro 5G में। बात बाकी दोस्तों यूआई की अगर बात करें तो यहाँ पे साफ तौर पे Moto g 5G सबसे आगे निकल के आता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिल जा रहा है, ओके। बात बाकी दोनों ही फोन में आपको सारे के सारे सेंसर देखने को मिल जाता है, मतलब भाई एक स्मार्टफोन में जो भी सारे सेंसर चाहिए रहता है सारे के सारे सेंसर दोस्तों दोनों ही फोन में आपको देखने को मिल जाता है, और साथ में दोनों ही फोन में आपको जो वाइड वन, एल वन और कैमरा टीपी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो चलिए अभी बातें कर लेते हैं दोनों फोन के प्राइस के बारे में। तो ऐसे में जो आपका Moto g 5G है ना इसका आपको एक ही वेरिएंट देखने को मिलेगा, जो कि हो गया छः जी बी रैम, एक सौ अठाईस जी बी स्टोरेज, जिसका दाम आज के डेट में हमारे इंडिया में है बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, मतलब ऑलमोस्ट इक्कीस हज़ार रुपया। तो अभी बातें कर लेते हैं Redmi Note 10 Pro 5G के प्राइस के बारे में। दोस्तों ऐसे में जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है ना, ये जो है चाइना में तीन वेरिएंट के साथ लॉन्च हुआ है। तो मुझे लगता है कि भाई ये फोन जब हमारे इंडिया में आएगा तो इंडिया में भी दोस्तों ये फोन जो है तीन वेरिएंट के साथ ही लॉन्च होगा। तो चलिए बातें कर लेते हैं इस फोन के प्राइस के बारे में। तो जैसे कि आपको मैं बता चुका हूँ कि भाई Redmi Note 10 Pro 5G का जो है तीन वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें से एक हो गया आपका छह जी बी रैम, एक सौ अठाईस जी बी स्टोरेज, जिसका दाम चाइना में रखा गया है पंद्रह सौ निन्यानवे यूएन, जिसको अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो होता है अठारह हज़ार रुपये के आसपास। दूसरा हो गया आठ जी बी रैम, एक सौ अठाईस जी बी स्टोरेज, जिसका दाम इंडिया में रखा गया है सत्रह सौ निन्यानवे यूएन, जिसको अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो होता है बीस हज़ार रुपये के आसपास। तीसरा हो गया आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज, जिसका दाम चाइना में रखा गया है उन्नीस सौ निन्यानवे यूएन, जिसको अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो दोस्तों होता है बाईस हज़ार रुपये के आसपास। तो ऐसे में अगर सेम वेरिएंट की बातें करें, मतलब दोनों ही फोन का जो आपका छह जी बी रैम, एक सौ अठाईस जी बी स्टोरेज वाला वेरिएंट है, सेम वेरिएंट की अगर बातें करें दोनों फोन की तो हम लोग देख सकते हैं भाई जो Moto g 5G है ना, इस फोन का प्राइस जो है ढाई तीन हज़ार रुपये से ज़्यादा है। ओके, तो अभी भाई बात निकाल किया था कि भाई कौन सा फोन सबसे ज़्यादा अच्छा है, कौन सा फोन को प्रोसेस करना चाहिए दोस्तों, अभी इसके बारे में हम लोग बातें करेंगे। देखिए दोस्तों दोनों ही फ़ोन अच्छा है, दोनों ही फ़ोन का कुछ अलग अलग खूबी है। आप जो है कोई फ़ोन को ख़राब और कोई फ़ोन को अच्छा नहीं कह सकते हो। लेकिन यहाँ पे भाई Moto g 5G का एक डिसअपॉइंटेड बात यह है कि भाई इस फ़ोन का जो डिस्प्ले है ना, यहाँ पे भाई वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का होना चाहिए था। मतलब भाई फ़ोन का प्राइस भाग रहा है बीस हज़ार से ऊपर, लेकिन यहाँ पे अगर वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले होता है आईपीएस डिस्प्ले के साथ तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन अगर वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का नहीं दे रहा है, सिक्सटी हर्ट्ज़ का दे रहा है ना, तो यहाँ पे भाई एमोलेड डिस्प्ले जरूर होना चाहिए था। बिल्ड क्वालिटी से फिर भी हम लोग कंप्रोमाइज कर लेते हैं, लेकिन दोस्तों डिस्प्ले थोड़ा सा यहाँ पे मतलब गड़बड़ कर दे रहा है। लेकिन दोस्तों वही Moto g 5G का एक प्लस पॉइंट है कि भाई आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिल जा रहा है यहाँ पे। ओके, तो ये सारी चीज़ भी मतलब प्लस पॉइंट है Moto g 5G का। तो यहाँ पे अगर सारी चीज़ मिलाकर बातें करें कि भाई दोनों ही फोन अच्छे हैं, दोनों ही फोन बेहतर है, मतलब दोनों में से कोई भी फोन खराब नहीं है। यहाँ पे दोस्तों चॉइस आपको करना है, आप जिस टाइप का यूजर है उस हिसाब से दोस्तों आपको यहाँ पे फोन को चॉइस करना है। तो अभी चलिए आपको मैं थोड़ा सा हेल्प कर देता हूँ, आपको मैं मतलब ऐसे बता देता हूँ कि भाई आपके लिए कौन सा फोन सही रहेगा। मतलब दोस्तों आप अगर एक क्लीन कट यूआई वाले फोन चाहते हो, आप अगर एक स्टॉक एंड्रॉइड वाले फोन चाहते हो, और साथ में आप अगर फ़ोन में जो फालतू का एड्स वगैरह नहीं चाहते हो, ओके, और आप चाहते हैं कि भाई आपका जो डिवाइस है ना थोड़ा सिक्योर हो, तो भाई Moto g 5G जो है आपके लिए बिल्कुल ही सही होने वाला है। मतलब ये सारी चीज़ के लिए आप अगर एक दो हज़ार रुपये ज़्यादा ज़्यादा देने के लिए तैयार हो और साथ में बिल्ड क्वालिटी और डिस्प्ले से अगर आप थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ कर सकते हो, तो भाई Moto g 5G आपके लिए एकदम बिल्कुल ही सही होने वाला है। मतलब आपको अगर क्लीन कट यूआई वगैरह चाहिए तो इसमें Moto g 5G आपके लिए बिल्कुल ही बेहतर होने वाला है, मतलब एकदम सही होने वाला है। लेकिन दोस्तों आपको अगर फ़ोन में ज़्यादा अच्छे बिल्ड क्वालिटी चाहिए, ज़्यादा अच्छे डिस्प्ले चाहिए, ज़्यादा अच्छा कैमरा चाहिए और साथ में आपका बजट अगर थोड़ा सा कम है, या दोस्तों आप अगर फ़ोन में ज़्यादा स्टोरेज और ज़्यादा रैम चाहते हो, और ये सारी चीज़ के लिए दोस्तों आप अगर थोड़ा बहुत ऐड वगैरह झेल सकते हो, वो सारी चीज़ से अगर आपको फ़र्क नहीं पड़ता है, तो भाई जो आपका Redmi Note 10 Pro 5G है ना, ये आपके लिए सबसे बेहतर होने वाला है। मतलब अगर सारी चीज़ मिला कर देखा जाए तो भाई Redmi Note 10 Pro 5G सारे से मतलब सबसे बेहतर है। यहाँ पे स्पेसिफिकेशन सारी चीज़ मिला कर अगर देखा जाए, बिल्ड क्वालिटी अच्छा है, कैमरा ज़्यादा अच्छा है, डिस्प्ले ज़्यादा अच्छा है, मतलब सारी चीज़ मिलाकर देखा जाए तो Redmi Note 10 Pro 5G थोड़ा ज़्यादा बेहतर है। लेकिन भाई इसका भी थोड़ा सा प्रॉब्लम वही है कि भाई एड्स वगैरह गुजर जाता है बीच बीच में, मी में आपको भर भर के एड्स वगैरह मिलेगा, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है इसका। तो मतलब सारी चीज़ सही है, दोनों ही फोन काफ़ी अच्छा ही है दोस्तों, सारी चीज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है। मतलब भाई ऐसे दोनों ही फोन में काफ़ी सारे खूबियाँ है, दोनों ही फोन में ऐसे छोटा मोटा कुछ कमियाँ भी है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको चॉइस करना है। मतलब आप जिस टाइप का यूज़र हो उस हिसाब से आपको जो यहाँ पे मतलब, अ, फोन को चॉइस करना है। बाद बाकी दोनों फोन अच्छे फोन होने वाला है। तो जो भी दोस्तों सर बातें आपसे करनी है दोनों फोन के बारे में, जो कि आपको मैं बता चुका हूँ। तो दोस्तों जो भी देखिए जो सारी चीज़ आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा था वो सारी चीज़ आप जो समझ चुके होंगे। लेकिन दोस्तों फिर भी आपका मन में कोई भी सवाल है दोनों फोन को लेकर तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स से कमेंट करिएगा, हम जरूर से जरूर कोशिश करेंगे आपका सवाल का जवाब देने की। तो मुझे देखिए जानकारी ये आपको अच्छा लगा हो, ये जो वीडियो है ये आपको अच्छा लगा हो, ऐसे में वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपना दोस्त अपने फैमिली वाले का तो जानकारी इसके बारे में लोग भी जान पाए। और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो ऐसे जानकारी वाले वीडियो रोजाना देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि दोस्तों ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो ऐसे जानकारी वाले वीडियो रोजाना हम आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों हमारे इस वीडियो को देखने आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए इतने दोस्तों, फिर से हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद मातरम, हिंदुस्तान जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।